Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today Analysis के आज के अंक में हम 5 फरवरी 2024 के प्रमुख समाचारों को देखते हैं। आज के अगर प्रमुख समाचार देखें तो हम दो मुद्दों पर चर्चा करेंगे। एक है जो है पेंडोरा पेपर्स। एक्चुअल में ये मुद्दा जो है 2021 में चर्चा में रहा था, फिर जो है इंडियन एक्सप्रेस ने इस पे लेख लिखा है, आर्टिकल लिखा है, क्योंकि इस पेंडोरा पेपर्स की जो जांच है उसमें इंडियन एक्सप्रेस भी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के रूप में शामिल था और इसमें बड़ी-बड़ी हस्तियां शामिल हैं। अभी नाम देखेंगे, इंडियन एक्सप्रेस ने ही बताया है। तो इस पे हम चर्चा करेंगे कि पेंडोरा पेपर्स क्या है, उसमें क्या साबित होता है और उससे जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं, ठीक है। दूसरा मुद्दा जो है वो ये है कि अमेरिका और ब्रिटेन ने जो है अपना जो जनवरी से हूतियों पर हमला शुरू किया था उसको और ज़्यादा बढ़ा दिया है और इसके दायरे में जो अमेरिका जो है जॉर्डन, सीरिया और इराक में भी हमले शुरू कर रहा है, क्योंकि कुछ दिन पहले यानी पिछले आप कह सकते हो वीकेंड पे जो है जो है जॉर्डन में विद्रोहियों द्वारा जो है ईरान समर्थक विद्रोहियों द्वारा हमले करने में तीन अमेरिकी सैनिकों की जो है जान जा चुकी है, ठीक है। तो आइए चलिए देखते हैं इन दो मुद्दों को, क्या है कैसे है। देखिए ये पेंडोरा पेपर्स है, इसमें Singapore, Seychelles, Hong Kong, Switzerland, Cyprus, British, Panama और बेलीज यूएसए में। तो एक्चुअल में ये एक चौदह अगर देखा जाए तो चौदह वैश्विक स्तर की जो है फर्म है, सेवा फर्म जो बनाने वाली, सर्विसेज देने वाली फर्म है, जिनसे लीक हुए करीब लगभग आप समझ लीजिए कि ग्यारह दशमलव नौ लाख यानी आप एक करोड़ से ज़्यादा, एक करोड़ बीस लाख या उन्नीस लाख जो है डॉक्यूमेंट्स लीक हुए थे, जिसमें ये पाया गया कि इनके द्वारा जो है दुनिया के जो कुछ अमीर इन्फ्लुएंट लोग हैं या ढेर सारे लोग हैं, उनसे जुड़ी उनतीस हजार जो है सेल कंपनियां जो है न केवल टैक्स हेवन में जो बर्बाद जो मतलब जो चर्चित या कह सकते हो बदनाम देश है उसमें, बल्कि सिंगापुर, जापान और अमेरिका जैसे देशों में भी स्थापित किया गया है, जिसमें कहीं ना कहीं जो है टैक्स चोरी, कर चोरी या इस तरह की चीज़ें कहा गया है, ठीक है। और ये जो है इसमें 2021 में यह मामला लीक हुआ था और भारत की जो है एक प्रमुख समाचार एजेंसी समाचार पत्र द इंडियन एक्सप्रेस इस इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेटिव ऑफ जर्नलिज्म के साथ वो जुड़ा हुआ है और भारतीय नामों पर जांच जो है इंडियन एक्सप्रेस ने किया है। अभी क्यों चर्चा में है, क्योंकि अभी जो है इंडियन एक्सप्रेस ने एक लेख लिखा है कि इसमें जो जुड़े हुए नाम थे उनके साथ जो है ईडी ने, प्रवर्तन निदेशालय ने जांच शुरू कर दिया है। जैसे कि किसी को समन भेजना है, डेटा इकट्ठा करना है, आरबीआई से पूछताछ करनी है, यानी कहीं ना कहीं पेंडोरा बॉक्स में जो नाम इंडियन नाम थे उन पे चर्चा, उन पे कार्रवाई, उन पे जांच प्रक्रिया शुरू हो गई है। ठीक है, तो इसी को लेकर इसमें बताया गया है। इसमें हम समझेंगे कि मामला क्या है, पेंडोरा पेपर्स क्या है और वो क्या बताता है, किस चीज़ों के बारे में वो बताने की कोशिश करता है। ठीक है, तो देखिए मामला क्या है। मामला ये है कि जैसे देखिए क्या बता रहे हैं कि अब संपत्तियों की जब्तियों के लिए बयान दर्ज करना, परिसर की तलाशी, समन, आयकर और आरबीआई से विवरण प्राप्त करना, ये सब मनी लॉन्ड्रिंग उल्लंघनों का पता लगाने के लिए जो है कार्रवाई शुरू हो गई है। ये सारी कार्रवाई पेंडोरा पेपर जांच में प्रदर्शन, प्रवर्तन निदेशालय की चल रही कार्रवाई के प्रमुख पहलू है, जो दिखाते हैं कि द इंडियन एक्सप्रेस द्वारा 2021 की जांच में नामित अपतटीय फर्मों के लगभग सभी भारतीय मालिकों के लिए जांच शुरू की गई है। इस इंडियन एक्सप्रेस के अनुसार इस सूची में कौन-कौन से नाम हैं, तो अनिल अंबानी हैं, सचिन तेंदुलकर हैं, नीरा राडिया हैं, गौतम सिंघानिया हैं, ललित गोयल हैं, मालविंदर सिंह हैं, हरीश साल्वे हैं, ऐसे बहुत सारे ढेर सारे तकरीबन 380 नाम हैं प्रमुख इन्फ्लुएंट लोगों का या सुपर रिच लोगों का, जिनके जिनके इस पेपर में, जिनके ट्रस्ट के बारे में, ऑफशोर ट्रस्ट के बारे में पता चला है। देखिए, अगर इसको थोड़ा सा समझे कि मामला क्या है, तो होता क्या है कि जो बहुत सारे जो अमीर लोग होते हैं वह कर को बचाने के लिए, जैसे कई सारे देशों में प्रीडेटर कर होता है, यानी वहाँ पे कर का दर बहुत कम होता है। आमतौर पे जैसे भारत या लगभग जो बड़े देश हैं, हम अगर भारत के संदर्भ में देखें तो जैसे इनकम टैक्स की दर 30 से 32 33 परसेंट है, कारपोरेट रेट अभी 22 परसेंट था लेकिन 20 से 25 परसेंट था, यानी लगभग 20 परसेंट के आसपास इनकम टैक्स या कारपोरेट टैक्स की दर होती है। यही 15 से 20 परसेंट अमेरिका और आसपास होती रहती है देशों में। लेकिन कई सारे ऐसे देश हैं जहां पे वो उन अपने यहाँ जो अगर वहाँ पे कंपनियां अगर स्थापित करो तो वो बहुत कम दर है, टैक्स की छूट हो जाती है। दूसरे उनके यहाँ जो व्यवस्था है, यानी जो कंपनियों के बारे में जो उन्होंने एक सिस्टम बनाया है, फाइनेंशियल सिस्टम बनाया है, वह बड़ा बंद व्यवस्था है, उसमें जा मतलब बहुत ज़्यादा खुलापन नहीं है। यानी कि कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पे कंपनी स्थापित करना बहुत आसान है, वहाँ पे जाओ आसानी से करो, बहुत सारे टैक्स छूट देते हैं, उसके लिए बहुत लिबरल है। लेकिन जांच एजेंसियों के लिए वो बहुत क्या है, उनको उनके साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेशन नहीं है। ऐसे में बहुत सारे लोग आ, अपने टैक्स को बचाने के लिए कई बार जो है इलीगल मनी के लिए, इलीगल करने के लिए वहाँ पे किया जाता है। देखिए, जो मनी लॉन्ड्रिंग होता है ना, मनी लॉन्ड्रिंग मतलब धन का शोधन, वो ये होता है कि अपने पैसे को इतने तरीके से घुमाओ और घुमा के उसको फिर जो है फाइनेंशियल सिस्टम में डाल दो। फाइनेंशियल सिस्टम होता है यानी कि जो बैंकिंग या जो प्रणाली, यानी जो बैंक होता है या नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल होता है या जो जो उससे जुड़े हुए विदेशी बैंक या जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के तरीके, यानी वैध तरीका, उसको फाइनेंशियल सिस्टम बोलते हैं। तो मनी लॉन्ड्रिंग में लोग क्या करते हैं, पैसे को इतनी इधर से उधर, इधर से उधर जैसे वॉशिंग मशीन करता है वैसे कर दिया जाता है और फिर अंततः जो है उसको फाइनेंशियल सिस्टम में जोड़ दिया जाता है ताकि उसका आगे फायदा लिया जा सके। इसमें कहीं ना कहीं जो बड़े पैमाने पर होता है काम मनी लॉन्ड्रिंग का या अंतर्राष्ट्रीय, उसमें जो जिसमें ऑफशोर, ऑफशोर मतलब विदेशी अकाउंट होते हैं, उसमें कहीं ना कहीं ऐसे देश या ऐसे, ऐसे देशों में जरूर कोई ना कोई कंपनी या इस तरह के सेल कंपनी यानी खोखला कंपनी जो केवल नाम पे है जरूर खोले जाते हैं, जहां पे कंपनी स्थापित करना बहुत आसान हो, उनसे बहुत ज्यादा जानकारी नहीं इकट्ठा की जाती हो, लेकिन वहां पे इतना जो है टैक्स शेयरिंग और इस तरह की चीजें करना बहुत टफ होती है। तो वहां पे एक बार जाता है, जैसे कि आप सपोज दैट किसी देश में है, वहां पे आसानी से आप खोल सकते हैं, जैसे स्विट्जरलैंड बहुत फेमस था, अब तो बदनाम हो गया है स्विट्जरलैंड, है ना। अ, अभी एक और मामला था, वो आपको बाद में बताएंगे कभी। जैसे कि स्विट्जरलैंड है, स्विट्जरलैंड में कोई आप जाओ आराम से खाते खोल दो, इसके बाद वहां से बहुत सारे रूट करके अब वहां का बैंकिंग सिस्टम भी अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग सिस्टम से जुड़ा हुआ है, तो आप वहां से जुड़ के आप आ सकते हो। तो ये तो वहां तक तो पता चलेगा कि जो है पैसा आया कहां से है, कि स्विट्जरलैंड के किसी अकाउंट से आया है। अब स्विट्जरलैंड के अकाउंट में कहां से गया है या वर्जीनिया लैंड जो है वहां पे कहां पे गया है, उसके बारे में वो लोग जो है सूचना देने में जहां पे इस तरह के अकाउंट्स खोले जाते हैं वो आनाकानी करते हैं। और उनको लाभ क्या होता है कि इनके बहुत सारे जो है निवेश उनके यहाँ जाते हैं, उसको कर, वहाँ के जो है छूट के उसके रूप में उनको फायदा मिलता है। लेकिन धीरे-धीरे माहौल जो है, धीरे-धीरे व्यवस्थाएं वहाँ पे बन रही हैं। इसके बावजूद भी अभी भी दुनिया के जीडीपी का जो है आप मान सकते हो कि, अ, जो है 15 से 20% जो है इन्हीं टैक्स हेवन और इस तरह के देशों में पैसा लगा हुआ है। हालांकि, अ, वैश्विक स्तर पर प्रयास के बावजूद जो मात्रा, अ, मतलब जितना, अ, है उतना ही है राशि, लेकिन उसका दो, उसका तीन चौथाई, सॉरी तीन चौथाई के बारे में अब जानकारी प्राप्त होने लगी है कि अब वहां पे हैं। तो इसी तरह के बहुत सारे पेंडोरा पेपर्स, पनामा पेपर्स और भी कई सारी जांच आई रही। तो उसी तरह से 2021 में एक पेंडोरा पेपर्स आया था जिसमें ये सारी चीजें बताई गई थी कि मनी लॉन्ड्रिंग और इस तरह की चीजें हैं कि यहाँ के जो अमीर लोग हैं, जैसे देखिए पेंडोरा पेपर्स में 14 ऑफशोर सेवा प्रदाताओं के 11.9 मिलियन यानी 1 करोड़ 19 लाख गुप्त दस्तावेजों का जिक्र है जो लीक हुआ था, जिसमें सुपर रिच द्वारा मतलब जो बहुत अमीर हैं अपने वैश्विक धन प्रवाह को प्रबंधित करने के लिए उपयोग की जाने वाली 29,000 ऑफशोर संस्थाओं के स्वामित्व का विवरण दिया गया था।
और ये वैश्विक कारपोरेट सेवाएं फर्में न केवल अस्पष्ट कर क्षेत्राधिकारों में बल्कि सिंगापुर, न्यूजीलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे देशों में भी आप सेल्फ कंपनियां और निजी ट्रस्ट स्थापित कर रही हैं। जो, जो देश एक तरह से माना जाता है कि जो जिनके यहाँ कर प्रणाली बेहतर है, इन्होंने उसमें भी खोल रखा है। बाकी जो और आप जो बदनाम देश है या जो टैक्स हेवन देश हैं उनके लिए तो बात ही छोड़िए। अब टैक्स हेवन क्या होगा? देखिए, आपसे अगर आप सौ रुपये कमा रहे हैं, सरकार कह रही है हमको बीस रुपए दे दो, तो और वो पहले ले लेती है या जब भी लेती तो आपको थोड़ा कष्ट होता है। तो टैक्स देना हमेशा जो है कहे, कहा जाता है कि जो है कष्ट का कारक समझ में आता है लोगों को। ऐसे में टैक्स हेवन कहाँ होगा? वो जगह जहां पे आपको कर न देना पड़े या बिल्कुल कम देना पड़े, तो वैसे देश कर, और चूंकि कर नहीं देना पड़ेगा इसका मतलब है कि आप जो है कर जांच एजेंसियों से बचे रहेंगे तभी नहीं देना पड़ेगा, या तो वहां की कर की दर बहुत ज्यादा होती है। इन दोनों चीजों ऐसे देशों को कर हेवन अमूमन वो देश कहे जाते हैं जहां पे यही सेल कंपनियां बहुत सारी होती हैं जिनके थ्रू जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो है मनी लॉन्ड्रिंग और इस तरह की चीजें, कर चोरी आदि का काम किया जाता है। एक बहुत बड़ी समस्या है जिसको लेकर वैश्विक स्तर पे प्रयास चल रहा है। यूरोपीय यूनियन की जो टैक्स इस तरह की जो संस्था है उसके द्वारा तो कहना है कि जितना भी जितने अमीर लोग हैं जो है टॉप, टॉप मतलब कहते हैं कि जो है उसने कहा था कि टॉप जो है सौ लोगों का जो है, अगर सौ या दो सौ लोगों को अगर आप जो है दो परसेंट आप उनका वेल्थ टैक्स लगा लीजिए तो आपका जो टैक्स चोरी हो रहा वो बराबर हो जाएगा। तो इस तरह की चीज़ों को आप मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, और फिर कभी चर्चा आएगा तो फिर जैसे पेंडोरा बॉक्स चर्चा में आ गया तो इसको फिर से पढ़ा दे रहे हैं, उसी तरह की चीज़ें हैं, ठीक है। यह डेटा जो हमें मिला एक करोड़ उन्नीस लाख का, यह international consortium of investigative journalism है, ये पत्रकारों का मीडिया का कई समूह है, उनके द्वारा इस तरह से किया गया है। तो ये 150 मीडिया भागीदार है, इसमें इंडियन एक्सप्रेस भी हमारा जो न्यूज़पेपर है वो भी इसमें शामिल है। और वो, वो भारतीय सूची में, मतलब उसमें जो जो भारतीय लोग थे उनकी जांच कर रहा है, और उसमें भारतीय राष्ट्रीयता के कम से कम 380 व्यक्ति जो है इसमें उसको मिले हैं, ठीक है। अब जब यह मिला तो इसके बाद जो है केंद्र सरकार ने जांच के लिए एक मल्टी एजेंसी ग्रुप तैयार की थी, और उसके बाद फिर जो है आयकर विभाग और फिर सारी कार्रवाइयां, और अभी देख रहे हैं कि प्रवर्तन निदेशालय जो विभिन्न सारी कार्रवाई कर रहा है। और इसमें अगर आप आज के इंडियन एक्सप्रेस में देखेंगे, उसमें खासतौर से ई वर्जन वाले में जो डिटेल वर्जन है तो उसमें ढेर सारे नाम के और उनके बारे में जैसे है, जितना नाम इन्होंने बताया वो सारे लोगों उसमें शामिल हैं और उसमें जांच चल रही है। अब कितना दोषी है कितना नहीं है वो तो जांच के बाद पता चलेगा कि क्या, जैसे कि वो सही खोले हैं, भाई किसी को भी कहीं भी निवेश करने से नहीं रोका जा सकता है, लेकिन क्या वो सारे नियम कानून का पालन किया गया है या नहीं किया गया है, इस पे डिपेंड करेगा कि वो सही है या गलत है। और ये कैसे पता चलेगा? ये जांच के द्वारा पता चलेगा और वो प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो पेंडोरा पेपर से क्या पता चलता है? पता चलता है कि कैसे अमीर और प्रसिद्ध और कुख्यात व्यक्ति, जिनमें से कई पहले से ही जांच एजेंसियों के रडार पर थे, ने अपने संपत्ति को प्रबंधित करने के लिए जटिल बहुस्तरीय बहुस्तरीय ट्रस्ट संरचनाओं की स्थापना की है और उन देशों में जो कर उद्देश्यों के लिए शिथिल रूप से विनियमित हैं, लेकिन कठोर गोपनीयता कानून के लिए जाने जाते हैं। यानी जो इसमें अमीर लोग हैं, प्रसिद्ध लोग हैं, कुछ कुख्यात लोग हैं, उन्होंने ऐसे ढेर सारे लेयर के जो है टैक्स, यहाँ से इनका पैसा वहाँ, वहाँ का पैसा वहाँ, इतने चरण में डालो। जैसे आप इसमें मनी लॉन्ड्रिंग, लॉन्ड्रिंग माने धोना, तो धोने में आप देखिएगा वॉशिंग मशीन क्या करता है, वो पहले जैसे मनी लॉन्ड्रिंग की प्रक्रिया तीन चरण में की जाती है। पहले जैसे पैसे को, जैसे कपड़े को हम भिगोते हैं, वैसे पैसे को छोटे-छोटे टुकड़ों में करके मनी लॉन्ड्रिंग जो सिस्टम में डाला जाता है, छोटे-छोटे टुकड़ों में, ताकि पता न चल सके कि कहाँ से आया है। वो अमूमन वो राशि उतनी उतनी रहती है कि जितनी जो है जांच एजेंसियों के जो है जांच में न आए। इसके बाद उसको ढेर सारे इधर से उधर जो मेन कार्य होता है ना, हैवी शॉपिंग, जैसे आप रगड़ते हो, साबुन लगाते हो या वॉशिंग मशीन उसको इधर से उधर, इधर से उधर घुमाता है, तो दुनिया के ढेर सारे जो है सेल कंपनियों में इधर से उधर, इधर से उधर घुमाया जाता है, ताकि ये जान ना पाए कि कहाँ है। और एक्चुअल में उनके घुमाने के दौरान एक बार जरूर टैक्स हेवन या इस तरह के देशों से जरूर गुजरता है, जहां पे क्या हो, कर कानून उसको लागू करना जो है, जो उद्देश्य से बहुत शिथिल रूप से विनियमित हो, यानी बहुत ही आसानी से वहां पे काम किया जा सके और गोपनीय हो, ऐसे देशों से जरूर गुजारा जाता है। इसके बाद वहां से एक बार गुजर गया तो उसके पहले की सारी चीजें जानकारी प्राप्त करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। हालांकि अब बहुत प्रयास किया गया है, लेकिन फिर भी मुश्किल हो जाता है। और उसके बाद वो फिर से फाइनेंशियल सिस्टम में डाल दिए जाते हैं। और ये जो प्रक्रिया बहुत मनी लॉन्ड्रिंग है, एक, एक, एक कह सकते हो कि गंभीर अपराध है और कई सारे अपराधों को जन्म भी देती है, क्योंकि ये अपराध के जो सोर्स है उसको ये छुपा ले जाती है, जिससे कि कहीं ना कहीं अपराध करने वाला और मोटिवेट होता है इस तरह के अपराध करने से। ठीक है, तो ये एक गंभीर मनी लॉन्ड्रिंग वाले मुद्दे में आप इसको देख सकते हैं। ठीक है, हालांकि जो जिन उद्देश्यों के लिए ट्रस्ट स्थापित किए गए हैं उसमें से कुछ वास्तविक भी हैं, हालांकि इसमें से ज्यादातर दोहरा उद्देश्य लिए हुए हैं। पहला उद्देश्य दो फोल्ड है। पहला उद्देश्य ये है कि इसके जरिए अपनी वास्तविक पहचान को जो है छिपाना है और खुद को जो विदेशी संस्थाओं यानी जिस देश के हैं उनसे अपने आप को जो है पता न चल सके कि हम कहाँ के हैं, ये जो टेस्ट के ट्रस्ट का असली मालिक है उसके बारे में जानकारी न पता होना। दूसरा क्या है कि इसके द्वारा जो लेनदारों और कानून लागू करने वाले एजेंसियों से अपने निवेश यानी नकदी, शेयर धारता, रियल एस्टेट जो है आप कह सकते हो जो पेंटिंग्स होती हैं, विमान, याट, ये सब उनके जो है इस तरह के रूप में वो रहते हैं ट्रस्ट से, इनको छुपाना होता है कि एक तो कर वाले जांच ना पाए और दूसरे अगर कोई बैंक से लोन वोन ले लिए हैं तो उनको भी ना पता रहे कि जैसे हमने सौ रुपए लोन लिए हैं, हमने जो कुछ गिरवी रखा है। अब अब क्या है कि जैसे आप सोचो, आ, उनका क्या नाम है, किंगफिशर वाले का, उसने लोन लिया खूब ढेर सारा, और उसने जो लोन लिया इसके बाद उसने अपना एयरलाइन या ब्रांड और इस तरह की चीजें किया। ब्रांड जब तक चल रहा उसकी वैल्यू है, लेकिन जैसे ही वो ब्रांड खत्म हो गया तो उसकी वैल्यू खत्म हो गई। तो अब बैंकों के पास उसने जितना गिरवी रखा था वो सब लेने के बावजूद भी उसके पास बहुत पैसा था, लेकिन अगर ये सारा पता चल जाए कि अब ये सब यहाँ पे भी छुपा लेते हैं कि अगर ये सारी भी जानकारी बैंकिंग सिस्टम या एजेंसियों को मिल जाए, लेंडर्स को, तो वो इनसे लेकर कर लेंगे। तो इसीलिए ये पेपर पेनोरा, पेंडोरा पेपर्स का जांच जरूरी है, क्योंकि इसमें से कई सारे हमारे ऑफेंडर्स हैं जो यहाँ से भाग गए हैं पैसा लेकर, कई सारे यहाँ से टैक्स चोरी करके भागे हैं। तो ये सारी चीजें हैं। जैसे देखिए अनिल अंबानी, कई मामले में वो अपने को दिवालिया घोषित कर रहे हैं, जबकि उनके काफी सारा पैसा इस तरह के ट्रस्टों में या इस तरह की चीजों में छुपा हुआ है। ठीक है, वो कई पेन, पना, ये पेंडोरा में भी हैं, आए हैं, एक अभी और आया है उसमें भी उनका नाम है। तो उनके इस तरह से, और ये ज्यादातर उद्योगपति दुनिया के जितने भी हैं आ, वो हैं। अब ट्रंप तो सीधे-सीधे कहता था कि अमेरिका में भी एक एक पते पे बीस-बीस हजार कंपनियां हैं। तो ये एक समझ लो कि जो आ, वर्तमान या जो कह सकते हो चली आ रही जो एक वैश्विक व्यवस्था है जिसमें सुपर रिच लोग के लिए ये अपने पैसे को छुपाने को, अपने कर को बचाने को ये तरीका है। जैसे कहा था ना, कोई कहता है कि जो अमीर लोग, जो, जो अमीर लोग कैसे हैं, क्योंकि वो अपना कर बचा लेते हैं। तो ये सारा कर बचाने के लिए कई सारे गलत लोग करते हैं, उस पैसे को करने के लिए और बहुत सारी चीज़ों के लिए इन तरह की चीज़ों का प्रयोग किया जाता है, इसलिए ये मुद्दा चर्चा में है। तो ये आपके जो मनी लॉन्ड्रिंग वाला मुद्दा है आंतरिक सुरक्षा में, उसके लिए इंपॉर्टेंस है। दूसरा है देखिए, हूती अमेरिका द्वारा किया जा रहा है, तो अमेरिका और ब्रिटेन द्वारा यमन में हूतियों के विरुद्ध किया गया संयुक्त कार्रवाई। ये कार्रवाई जो है 11 जनवरी से ही की गई थी पहली बार, और जब किया गया था तो ये बताया गया था कि इसका उद्देश्य जो है वह कहीं ना कहीं जो है अपने आत्मरक्षा है, जो कहीं कहीं संयुक्त राष्ट्र चार्टर के रूप में है कि जो शिपिंग लाइन और इस तरह के लिए जो है देश आप व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक रूप से वो कर सकते हैं। इसके बाद अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ था कि अमेरिका जॉर्डन में, अमेरिकी बेस पे जो जॉर्डन में आ, कुछ जो है उस पे एक हमले में तीन अमेरिकी सैनिकों की जान गई थी। उसके बाद अमेरिकी राष्ट्रपति पर दबाव था कि वो ईरान के जो ईरान पे डायरेक्ट कार्रवाई करें या ईरान जिन लोगों को सहयोग दे रहा है, जैसे हूती है यमन के, ये भी ईरान बैक्ड है, या हिजबुल्लाह है जो है लेबनान का, वो भी ईरान बैक्ड है, या जो अन्य जो सिया मिलिशिया इराक में है या जॉर्डन में हमले कर रहे हैं, उन सबको कहीं ना कहीं ईरान का बैक मिला हुआ है। और चूंकि अमेरिका में चुनाव आने वाला है, ऐसे में जो वहाँ की रिपब्लिकन पार्टी है वो प्रेसिडेंट जो बिडेन पे दबाव बना रही है कि वो इसके खिलाफ कार्रवाई करें, ईरान के खिलाफ डायरेक्ट कार्रवाई करें। हालांकि अमेरिका इससे बचते हुए जो है ईरान के जो कहते हैं कि प्रॉक्सी हैं, यानी हूती पर कर रहा है, ये कार्रवाई हूती पर है, इसी तरह से जॉर्डन में है या इसी तरह से सीरिया, इसी तरह से इराक में भी कार्रवाई कर रहा है और उसको उम्मीद है उसको कि ईरान इससे डायरेक्ट संघर्ष में नहीं आएगा, लेकिन कब तक ये बचा रहेगा यह एक महत्व, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि 7 अक्टूबर के बाद से शुरू हुआ इजराइल हमास संघर्ष कहीं ना कहीं अगर ईरान के साथ भी युद्ध शुरू हो जाता है तो एक जो है गंभीर चुनौती पेश कर रहा है मिडिल ईस्ट को लेकर। ठीक है, चलिए आइए इसको देखते हैं कि मुद्दा क्या है। मुद्दा यह है कि पिछले वीकेंड पे जो है अमेरिकी सैनिकों पर जब घातक हमले हुए थे जो है ईरान जॉर्डन में, उसमें ईरान से जुड़े समूहों के खिलाफ अमेरिकी अभियानों से दूसरे दिन संयुक्त राज्य अमेरिका और ब्रिटेन ने शनिवार को यानी परसों 36 हूती ठिकानों पर हमले शुरू किया था। और ये जो हमले किए जा रहे हैं ये उसके गुप्त हथियार भंडारों, मिसाइल प्रणालियों, लॉन्चरों और अन्य संपत्तियों को लक्षित किया जा रहा है, जिससे हूती लाल सागर में जो ड्रोन और या मिसाइल से हमले कर रहे हैं उसको करने में वो सक्षम न हो सके। और इस हमले के दौरान जो है, जैसे पेंटागन वहाँ का जो रक्षा मंत्रालय अमेरिका का, उसने कहा कि तेरह स्थानों पर हमले किए गए हैं और इसमें जो है चालीस जो है से ज़्यादा जो है जान जा चुकी है। अब ये प्रश्न है कि अमेरिका ब्रिटेन की संयुक्त कार्रवाई का उद्देश्य क्या है। तो देखिए, इस उद्देश्य में अमेरिकी रक्षा मंत्री जो है लॉयड ऑस्टिन कहते हैं कि यह सामूहिक कार्रवाई हूती को, हूती कौन है, यमन के विद्रोही, अभी देखेंगे, एक स्पष्ट संदेश भेजती है कि अगर उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग और नौसैनिक जहाजों पर अपने अवैध हमलों को बंद नहीं किया तो उन्हें आगे भी गंभीर परिणाम भुगतना पड़ेगा। और यमन में हाल में हवाई हमले मध्य पूर्व में संघर्षों में वृद्धि का भी संघर्ष देते हैं, जो कि 7 अक्टूबर के बाद हमास के साथ, हमास के 7 अक्टूबर के इजराइल के हमले के बाद और इजराइल द्वारा हमास में, हमास को समाप्त करने के लिए गाजा में जो हमले किए जा रहे हैं उसके सॉलिडिटी में जो है हूती विद्रोहियों ने जो है अक्टूबर या नवंबर से ही आप कह लीजिए तो लाल सागर और जो बाब, बाब अल मंडेब और यहाँ तक कि अरब सागर में भारत से भारत कुछ नॉटिकल मील यानी उसके ई ई जेड से कुछ नॉटिकल दूर भी जो है विमानों पर हमले किए हैं और कहीं ना कहीं पूरे लाल सागर को या स्वेज नहर के क्षेत्र को जो है कहीं ना कहीं एक आप कह सकते हो कि एक चिंताग्रस्त क्षेत्र बना दिए हैं, जिसके कारण वहाँ से गुजरने वाला जो है अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग चैनल प्रभावित हुआ है और यूरोप और अमेरिका को जाने वाले बहुत सारे जहाज पूरा दक्षिण अफ्रीका का चक्कर लगा के जाने को मजबूर हो रहे हैं या विवश हो रहे हैं। ठीक है, तो ये सारे पहलू है। और इसमें जो मेन है कि एक तुरंत अभी हमले के लिए हुआ था कि तीन दिन, चार पाँच दिन पहले जो है ईरान समर्थित आतंकवादियों ने ड्रोन से जो हमला किया था जॉर्डन में, उसमें तीन अमेरिकी सैनिक मारे गए थे। और ये कहीं ना कहीं अमेरिका के, चूँकि चुनावी वर्ष है, वैसे भी आ, किसी भी देश के सैनिकों का मारा जाना एक तो वो था कि जहाज़ों पर हमले कर रहे थे और ये कर रहे थे, वो कर रहे थे, वो अलग है, लेकिन किसी भी देश के सैनिकों पर मारा जाना ये निश्चित रूप से अमेरिका अगर उसके कार्रवाई नहीं करता तो जो उसका एक कह सकते हो कि आप एक उसने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो अपना एक प्रभुत्व बनाया है उसको एक गंभीर क्षति पहुंचता। और अगर अब कार्रवाई कर रहा है तो ये जो युद्ध है या जो संघर्ष है, अभी संघर्ष ही कहेंगे क्योंकि प्रॉक्सी के जरिए ईरान लड़ रहा है, इसके आगे बढ़ने की भी संभावना है। क्योंकि अभी तक इसमें गनीमत ये है कि ईरान के प्रॉक्सी ही इसमें हमले कर रहे हैं, ईरान द्वारा आ, किसी भी अमेरिकी एसेट पे हमला नहीं किया गया है। और ईरान ने भी अमेरिका सॉरी अमेरिका ने भी ईरान पे हमला कोई डायरेक्ट हमला नहीं किया है, बल्कि उसके एसेट पे हमला किया है या जो उसके जो उस तरह से जुड़े हुए जो उसको दोषी के उन पर कार्रवाई की है। यानी ईरान भी बच रहा है और अमेरिका भी बच रहे हैं, लेकिन ये कब तक चलेगा इसके बारे में हमें कोई पता नहीं है। क्योंकि इसमें अभी देखिए कि शुक्रवार से जो कार्रवाई शुरू हुई है संयुक्त राज्य अमेरिका का, उसमें ईरान के इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स और उसके समर्थित मिलिशिया से जुड़े पचासी से अधिक ठिकानों के खिलाफ इराक, सीरिया में हमले किए गए हैं और परिणाम स्वरूप 40 लोग जान जा चुकी है इस हमलों में। हूती हमलों में भी काफी लोगों के हताहत होने की संभावना है, जिसके विरोध में हूतियों ने कहा है कि वो इस पर जवाबी कार्रवाई करेंगे और ईरान ने भी कहा है कि जवाबी कार्रवाई करेंगे। लेकिन जो मेन वही है कि ये अभी तक मामला ईरान समर्थित मिलिशिया तक रहे और ईरान के सीमा के बाहर ही रहे तब तक तो ठीक है, लेकिन अगर ये चीजें और बढ़ती जाएंगी, जो समस्या है कि अगर ये ईरान से जुड़े समूह के खिलाफ हमलों के बावजूद पेंटागन ने कहा कि वह ईरान के साथ युद्ध नहीं चाहता है और यह भी नहीं मानता कि तेहरान भी युद्ध चाहता है। ये तो चलो पेंटागन अमेरिका कर रहा है क्योंकि वहां पे जो है डेमोक्रेट्स हैं, लेकिन ये भी एक सोचने की वाली बात है क्योंकि वहां पे चुनाव होने वाला है और जो बाइडेन को ट्रंप लगातार उनको वीक जो है उम्मीदवार दिखा रहे हैं, ऐसे में अमेरिका पे दबाव है कि वो ईरान के द्वारा डायरेक्ट ईरान पर डायरेक्ट हमला करे, खासतौर से जब उसके तीन सैनिकों की जान गई है। तो ये कब तक ये मामला चलता रहेगा ये देखने की बात है। और दूसरा ये भी देखने की बात है कि अमेरिका और ब्रिटेन द्वारा जो ईरान के समर्थकों पर यानी जो उसके प्रॉक्सी पर हमला किया जा रहा है, कब तक ईरान उसको बर्दाश्त करेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं ईरान को, ईरान ने हूती को, हिजबुल्लाह को या इस तरह के समूहों को ईरान समर्थक देता आ रहा है। और ऐसे में जब इन लोगों पे अमेरिका या ब्रिटेन की जवाबी कार्रवाई हो रही है तो अमेरिका पर भी, ईरान पर भी दबाव होगा कि वह अमेरिका के असेट पे डायरेक्ट कार्रवाई करे। तो अब ये देखना है कि ये जो है छुपा छुपा ही खेल चलता रहेगा, यानी ईरान के प्रॉक्सी अमेरिका के एसेट पे हमला करेंगे, या अमेरिका जो है ईरान के प्रॉक्सियों पर हमला करेगा, या ईरान द्वारा, अमेरिका द्वारा ईरान में भी कार्रवाई की जा सकती है, या ईरान अमेरिका के एसेट पे डायरेक्ट हमला कर सकता है। अगर ये दोनों चीज़ें होती है तो निश्चित है सात अक्टूबर में जो इसराइल और हमा, हमास द्वारा इसराइल का जो युद्ध इसराइल पर हमला हुआ है वो कहीं और विस्फोटक रूप ले सकता है। ठीक है, तो चलिए जब होगा तो होगा, थोड़ा सा देख लेते हैं कि हूती कौन है और वह इसराइल हमास युद्ध में क्यों शामिल है। तो देखिए, हूती जो हैं, यमन एक देश है, वो बाल जो है अदन की खाड़ी और जो लाल सागर के एकदम कॉर्नर पे हॉर्न ऑफ अफ्रीका के जब ठीक ऊपर स्थित है, और वहाँ पे 2014 से ही अगर आप कहेंगे तो एक विद्रोही समूह है हूती, जिसने वहाँ की राजधानी सहित बहुत बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया है। और जहाँ तक इन हूतियों की बात है, यह सिया संप्रदाय का, सिया मतलब सिया संप्रदाय का एक वह है, जाइदिज्म सिया बोलते हैं, एक उसमें जनजाति है सिया संप्रदाय की ही, और इसे ईरान, इसे इस ईरान का प्रॉक्सी माना जाता है। ईरान इसे हथियार और गोला बारूद, धन संपत्ति जो है देती रहती है। ठीक है, और जो जिनके साथ इनका विद्रोह है वो यमन में जो है, यमन का जो मूल सरकार है, जो कहीं कहीं ना कहीं जो है अदन की खाड़ी से चल रहा है, वह है, उसका समर्थन जो है सऊदी अरब और अमेरिका, इजराइल आदि करते रहे। इजराइल तो नहीं छोड़ो, बल्कि अमेरिका और सऊदी अरब द्वारा किया जाता रहा है, वो सुन्नी शाखा है। तो देखा जाए तो यमन में जो हूती हैं वह यमन के ही जो है सुन्नी लोगों से लड़ रहे हैं, और ये कहीं ना कहीं हूती और यमन का जो संघर्ष है वो सऊदी अरब और ईरान का संघर्ष है। लेकिन ये जो सात अक्टूबर के बाद जो है हमास पे हम, हमास ने जो है इजराइल पे आतंकवादी कृत्य किया है, और उसके बाद इजराइल जो लगातार उस पे हमले जो है अपना गाजा में हमले कर रहा है, उसकी सॉलिडेरिटी दिखाते हुए हूतियों ने जो है लाल सागर के जो कई सारे जहाज, हालांकि उनका कहना है कि वो इजराइल और उसके समर्थक देशों के साथ कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने कई सारे यानी एक एक एकाध तो भारतीय जो जहाज़ों पर भी हमला शुरू किया है। और ये कहीं ना कहीं ये बताता है कि ये जो हूती का जो अरब सागर में या लाल सागर में इस तरह के हमले हैं, यह सिया सुन्नी विवाद से कुछ ऊपर उठ के ईरान, इजराइल और कह सकते हो उस पूरे मध्य क्षेत्र में आपसी सत्ता संघर्ष का एक कह सकते हो रूप है। तो अब यही है कि मैं यही कि सब ये चीज़ें सुलट जाएं, ये चीज़ें आगे न बढ़े, ईरान को सद्बुद्धि आ जाए। ये बात हमारे विदेश मंत्री जब 15-16 जनवरी को ईरान में गए थे तब भी उन्होंने उनको चेताया था, ईरान के लोगों को, ईरान के विदेश मंत्री को खुलेआम बताया था कि इस तरह की चीज़ें किसी भी जो है देश है, किसी भी पार्टी के लिए जो है सही नहीं है।
और क्योंकि अमेरिका के ऊपर भी दबाव है कि वो इसका जवाब दे, और अगर ये बढ़ता है तो निश्चित रूप से न मध्य पूर्व के लिए हित में होगा, न ही दुनिया के हित में होगा ये। ठीक है, चलिए आज इतना ही, बाकी कल मिलते हैं। नमस्कार।